आज बन रहे हैं दाल वाले मज़ेदार से पराठे। एक ट्राई तो आप भी ज़रूर दीजिएगा इन पराठों को। सबसे पहले हम ले लेंगे दाल जो कि एक दिन पहले हमने बनाई थी और लेफ़्ट ओवर है, ये आपने ले लेनी है। जितनी भी आपके पास हो आप उतनी ही यूज़ कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे हमें चाहिए होगा आटा। आटा आप गंदम का भी यूज़ कर सकते हैं, आप वाइट आटा भी यूज़ कर सकते हैं। मसालों में हमें चाहिए ज़ीरा, साबुत ज़ीरा और एक टेबलस्पून लिया है मैंने। फिर साथ में मैंने लिया है जो सब्ज़ लहसुन होता है वो हिस्सा, सब्ज़ प्याज लिया है, सब्ज़ मिर्च और धनिया लिया है। मसालों में नमक और लाल मिर्च लिया है। लाल मिर्च हमने कम लेनी है क्योंकि हम सब्ज़ मिर्च ज़्यादा ऐड कर रहे हैं। तो ये हमें सिंपल सी चीज़ें चाहिए होंगी दाल वाला paratha बनाने के लिए, जो कि बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़े के, बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं और हर एज के लोग इनको बहुत शौक़ से खाते हैं। स्पेशली पंजाब में ये बहुत ही ज़्यादा बनाए जाते हैं। सबसे पहले हम आटे में ऐड कर देंगे। सबसे पहले हमने दाल में ऐड कर दिया है नमक, मिर्च और जो प्याज, सब्ज़ प्याज, सब्ज़ लहसुन, ज़ीरा, सब्ज़ मिर्च और धनिया हमने काट के रखा था। हमने सब इन चीज़ों को आटे में डाल लेना है और आटे को अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है ताकि ये सारी चीज़ें आटे में बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये एक ऐसी रेसिपी है जो कि पंजाब के लोग बहुत ज़्यादा शौक़ से बनाते हैं, क्योंकि जब भी दाल बचती है अगले दिन वो आटे में गूंद ली जाती है ताकि दाल ज़ाया भी ना हो और पराठे भी ज़रा लज़ीज़ से किस्म के बन जाएं। और पंजाब की ये ख़ास औक़ात है, बहुत से लोग होंगे जिनको ये बनाने आते होंगे और बहुत से ऐसे लोग भी होंगे जिनको बिल्कुल भी नहीं पता होगा कि दाल के भी ऐसे पराठे बनाए जाते हैं। तो मैंने भी यही सोच के आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर की है कि हो सकता है किसी को नहीं आते हों तो इस रेसिपी को फॉलो करके वो भी अपने लेफ़्ट ओवर सालन को बहुत इजीली यूज़ कर सकते हैं। अब हमने दाल आटे को आटे में दाल ऐड करना स्टार्ट कर देनी है, लेकिन आपने कम क्वांटिटी में ऐड करनी है, एक साथ ज़्यादा दाल ऐड नहीं करनी। थोड़ी थोड़ी करके हम दाल ऐड करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। एक बात मैं और भी बता दूं, इस आटे को गूंदते हुए हमने पानी का इस्तेमाल बहुत कम करना है। जब हमें रिक्वायर हो हमने तभी पानी का छिड़काव करना है या पानी इस्तेमाल करना है, अदरवाइज़ हमने इसको दाल की मदद से ही गूंद लेना है, क्योंकि दाल ज़रा लिक्विड होती है तो भी ईज़िली गूंद जाता है। अगर आपके पास दाल ज़रा हार्ड है तो आप उसको ब्लेंडर में डाल के थोड़ा सा ब्लेंड कर सकती हैं, उससे भी वो पतली हो जाएगी। और यहाँ पे ये भी मैं बता दूँ कि दाल की कोई पाबंदी नहीं है कि अपनी मूंग मसूर की दाल ही यूज़ करनी है। जो भी leftover dal हो आपके पास आप वो यूज़ कर सकते हैं और सेम रेसिपी को फॉलो करके आप भी आटा गूंद के पराठे बना सकते हैं। थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में हमने दाल ऐड करती जानी है, आटे में अच्छे से मिक्स करते जाना है और गूंदते जाना है। जब तक मैं आटा गूंद रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू आए और पहली दफ़ा मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।
और बताएं आप लोगों की तरफ मौसम कैसा है? हमारी तरफ तो मौसम बहुत ज़्यादा सर्द है और सुनने में भी आ रहा है कि बारह जनवरी से पंद्रह जनवरी तक बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ने का चांसेस है। स्पेशली पंजाब में तो वैसे ही एक्स्ट्रा ही सर्दी होती है, लेकिन अगर कराची वाली साइड्स पे देखा जाए तो इतनी ज़्यादा सर्दी वहाँ पे नहीं होती, वहाँ पे नॉर्मल ही रहता है वेदर। तो आप भी ज़रूर बताइए कि आप किस शहर से हैं और आपकी तरफ वेदर की सूरत हाल क्या है। जितनी भी दाल थी मैंने सारी इसमें ऐड कर दी है, थोड़ी थोड़ी करके ऐड करती गई हूँ। अब आटे को अच्छे से हमने दाल की मदद से मिक्स कर लेना है। <clears throat> जितनी अच्छे से हम मिक्स करेंगे उतना ही ये आटा ख़ुद ब खुद ही गुंदना वाला हो जाएगा और हमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए मैंने अच्छे से बिहाइंड द कैमरा इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। हमारा आटा काफ़ी अच्छे से गुंद गया। अब हमने बस इसको अच्छे से एक या दो दफ़ा मुक्की दे देनी है और इसको हल्का सा पानी लगा के हमने रख देना है। हमें ज़्यादा देर इसको मुक्की नहीं देनी, बहुत कम जब हमें लगे कि एक दो हम दे सकते हैं हमने एक दो देनी है, क्योंकि आटा दाल वाला होता है तो ये ऑटोमेटिकली काफ़ी अच्छे से गुन जाता है, क्योंकि इसमें आटा कम होता है, दाल ज़्यादा होती है और बाकी मसाले ज़्यादा होते हैं, तो इसलिए इस आटे को हमें ज़्यादा मुक्कियाँ देने की ज़रूरत नहीं पड़ती। <clears throat> आटा माशाल्लाह से हमारा काफ़ी अच्छे से गुन गया था। अगर आप चाहें तो आप यहाँ पे नमक मिर्च इसमें हल्का सा ऐड कर सकते हो, सॉरी चेक कर सकते हैं, चेक करके भी आप ऐड कर सकते हैं। हल्का सा आप चख लें, अगर आपको लगे नमक मिर्च कम है तो आप नमक मिर्च इसमें और एक्स्ट्रा ऐड कर सकते हैं। ऐड करने के लिए अपने थोड़ा सा पानी लेना है, उसमें नमक और मिर्च ऐड करके उस पानी को अपने आटे के साथ गूंद लेना है। अब मैंने इसको रख दिया था तकरीबन पाँच से दस मिनट के लिए रेस्ट पे। उसके बाद अगेन मैंने इसको एक से दो दफ़ा दे देनी है मुक्की। मुक्की लगाते वक्त आपने हल्का सा अपने हाथों पे पानी लगा लेना है ताकि आटा आपके हाथों के साथ चिपके नहीं, और आपने अच्छे से एक से दो दफ़ा इसको मुक्की दे देनी है ताकि आपका आटा तैयार हो जाए। जब आटा रेडी हो जाएगा आपने पाँच से दस मिनट तक इसको रेस्ट देना है। उसके बाद आपने इसकी नॉर्मल पराठे तरह रोटी ले लेनी। पहले छोटा सा आपने paratha लेना है, उसको बेल लेना है और गर्म तवे पे आपने उसको ऐड कर देना है। जब एक साइड पक जाएगी दूसरी साइड पे आपने घी लगा के उसको पका लेना है। दूसरी साइड पे भी आपने उसको घी लगा के पका लेना है और इस तरह से क्रिस्पी सा paratha हमारा रेड दाल वाला रेडी हो जाएगा। इसको आप मक्खन के साथ और दही की चटनी के साथ सर्व करते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को जल्दी से लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफिज़।